हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से आपके अपने YouTube channel Study Sirji में। दोस्तों, आज मैं इस वीडियो में बात करने वाला हूं एक अहम मुद्दे पर जो कि स्टूडेंट को हित की बात करता है। जी गाइस, कुछ फैसले ऐसे भी हो रहे हैं जो स्टूडेंट के हित में हो रहा है, कुछ ऐसे फैसले हो रहे हैं जो स्टूडेंट के अगेंस्ट भी है। तो ऐसे में मैं इस वीडियो में ऐसे विषय पे बात बात करने वाला हूं जो पूरी तरीके से स्टूडेंट के हित की बात करता है। अभी तक जो टेक्निकल कॉलेजों में पॉलिसी थी, टेक्निकल कॉलेजों में जो नियम रेगुलेशन रूल रेगुलेशन बनाए गए थे, अब वही जो है नॉर्मल विश्वविद्यालय नॉन टेक्निकल में भी लगाए जाएंगे। सारे स्टेट या फिर सेंट्रल स्टेट के जो भी हैं सेंट्रल सेंट्रल विश्वविद्यालय सब पे यही नियम लागू लगाया जाएगा। जैसा कि आपको बता दें कि सेमेस्टर एग्जाम की जो प्रणाली होती है, असेसमेंट और इसके इंटरनल मार्क्स पे सारी व्यवस्थाएं, सारी सुविधाएं, सारी गाइडलाइन अब इनके साथ भी होंगी जो नॉन टेक्निकल के एजुकेशन या आप कहें कि नॉन टेक्निकल के कॉलेज हैं, जैसे जो B A, B com, B S C वाले हैं, इन पे भी ये चीज़ लागू होगा। तो इसी पे हम चर्चा करने वाले हैं जो कि बहुत अच्छा मुद्दा है और इसमें जो है आपकी मेरिट काफ़ी अच्छी जो है बन सकती है। जैसा कि पहले ऐसा नहीं हो पाता था, ये कोविड नाइन्टीन के कोविड नाइन्टीन की वजह से ऐसा बड़ा बदलाव लिया गया। तो इसी पर आज हम चर्चा करेंगे। बहुत अहम होने वाला ये वीडियो, जो पूरी तरीके से शिक्षा से जुड़े हुए छात्र हैं उनके लिए ये वीडियो हंड्रेड परसेंट बहुत इंपॉर्टेंट होने वाला है। तो आप मेरे साथ फटाफट जुड़ जाइए। यहाँ पर आपको बता दें गाइज, उत्तर प्रदेश के सबसे बड़े विश्वविद्यालय को लेकर, जी गाइज, उत्तर प्रदेश के सभी विश्वविद्यालय को लेकर बड़ा बदलाव, फैसला सबके हित का, वो क्या बातें हैं मैं आपको पूरा स्टार्ट करने वाला हूँ। वीडियो स्टार्ट करने से आपसे एक ही निवेदन है, एक ही रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ आप मेरे चैनल पर अगर फर्स्ट टाइम जुड़े हुए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे कि सारी यूनिवर्सिटियों के लेटेस्ट इन्फॉर्मेशन या यूजीसी को कोई बड़े फैसले का बदलाव आपको मेरे चैनल पर सबसे पहले देखने को मिलेगा। तो मेरे साथ जुड़ जाइए और अपनी गाइडलाइन या अपने जो सुझाव है आप हमें कमेंट के बॉक्स के जरिए जो है कमेंट कर सकते हैं। हम उस पर आपकी प्रतिक्रिया ज़रूर देंगे और आपके जो फैसले का या कहें आपके कमेंट्स का हमें सब बेसब्री से इंतज़ार है। आपकी भी क्या राय है ये हमारे साथ ज़रूर शेयर करिए, स्टूडेंट को लेकर के या अभिभावक हैं तो आप उसको भी लेकर के हम पूरी तरीके से आपका सम्मान करते हैं। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। क्या है इस वीडियो में अहम फैसला जो छात्रों के हित की बात करता है, जो छात्रों को लेकर के काफ़ी अहम है। गाइज, यहाँ से आप देख पा रहे होंगे विश्वविद्यालय में मिड टर्म सेशनल परीक्षा। विश्वविद्यालय में जैसा कि पहले ये था तो टेक्निकल विद्यालय में था, लेकिन अब विश्वविद्यालय कहने का मतलब सभी स्टेट विद्यालयों में भी हो गया। तो यहाँ पे कुछ फैक्ट है जो हम आपको बताने वाले हैं। ये फैक्ट लगभग हम अपने पिछले वीडियो में आप बात कर चुके थे, तो यही फैक्ट आपको इसी फैक्ट में उसका निचोड़ है जो इस पर हम बात कर रहे थे। उच्च शिक्षा विभाग ने जारी किया 2020-21 का नया कैलेंडर। वार्षिक परीक्षा के पूर्णांक के सापेक्ष 50% अंक इन्हीं से होंगे निर्धारित। जी गाइस, 50% अंक आपके इन्हीं से निर्धारित होंगे। पूर्णांक के 50% होंगे सेशनल या मिड टर्म परीक्षा के अंक, तो मिड टर्म जैसा कि आपकी सेशनल होती थी, असाइनमेंट होती थी, तो उन सब की परीक्षाओं को लेकर के उन सब के पॉइंट भी आपको 50% मायने रखेंगे। पहले ये टेक्निकल यूनिवर्सिटी में था, सेमेस्टर प्रणालियों में था, बाकी ये जो एनुअल एग्जाम थे उसमें नहीं था। तो आज हम इसी पे बात करने वाले हैं। मिड टर्म परीक्षा, सेशनल परीक्षा, ट्यूटोरियल्स, असाइनमेंट और प्रोजेक्ट के अंकों का विवरण सत्र शुरू होने से पहले पाठ्यक्रम समिति द्वारा निर्धारित किया जाएगा। सेमेस्टर या वार्षिक परीक्षा के पूर्णांक के सापेक्ष अधिकतम पचास, पचास प्रतिशत अंक इन्हीं से निर्धारित होंगे। मिड टर्म की परीक्षा, सेशनल परीक्षा, ट्यूटोरियल, असाइनमेंट और प्रोजेक्ट के संबंधित प्रश्न पत्र में विद्यार्थी को प्राप्त कुल अंक का 25 से 50% तक उस प्रश्न पत्र की वार्षिक या सेमेस्टर परीक्षा के अंक में अंक में जोड़कर परीक्षा परिणाम जारी किया जाएगा। किसी कारण से वार्षिक या सेमेस्टर परीक्षा नहीं होने पर इन्हीं अंकों का आधार पर परिणाम दिया जा सकता है। तो आपको बता दें ये एक फ्यूचर प्लानिंग है। क्यों? क्योंकि जो भी विश्वविद्यालय, जो भी आपके स्टेट के विश्वविद्यालय, महाविद्यालय हैं, वहाँ पे परीक्षा अगर किसी कारणवश नहीं हो पाती है, आज नहीं फ्यूचर में, आज कोविड नाइन्टीन हो सकता है, कल कोविड नाइन्टीन से बड़ी और कोई महामारी आए, तो इस फैसले का वहाँ पे बहुत ही अच्छा इंपॉर्टेंट रोल होने वाला होगा। क्यों? क्योंकि इस फैसले से 50% छात्रों का आकलन उनके जो है इंटरनल असाइनमेंट, सेशनल और इसके बाद जो मिड टर्म की एग्ज़ाम्स है उस पर डिपेंड हो जाएगा और उनको ताकि प्रमोट करने में या परीक्षा इस परिणाम पे देने में कोई दिक्कत ना होगी। तो बाकी रही बात शैक्षणिक कैलेंडर के अन्य महत्वपूर्ण बिंदु, तो उस पर भी चर्चा कर लेते हैं। मिड टर्म बैक पेपर संपन्न कराने की अंतिम तिथि आपको बता दें 5 सितंबर 2020 रखी गई है। 5 सितंबर तक आप जो है इस चीज़ को कर दीजिए। स्नातकोत्तर प्रथम वर्ष विषम सेमेस्टर की वार्षिक परीक्षा संपन्न कराने की अंतिम तिथि 15 मार्च 2021 रखी गई है। स्नातकोत्तर प्रथम वर्ष की वार्षिक परीक्षाएं संपन्न कराने की समयावधि 1 मई से 15 जून 2021 रखी गई है। सम सेमेस्टर, इवन सेमेस्टर के लिए मिड टर्म परीक्षाओं का संपन्न कराने की अंतिम तिथि 15 अप्रैल 2021। आपको ये बता दें ये कैलेंडर 2021 और 20 का है, लेकिन अभी जो 19 और 20 की बातें हो रही उस पर चर्चाएं पूरी तरीके से चल रही हैं, जो कि अभी कोई निर्णय नहीं आया है। हालांकि यूजीसी जो है एग्जाम कराने के मूड में है। सम सेमेस्टर की परीक्षाओं को संपन्न कराने की अंतिम तिथि पीजी प्रथम, पीजी प्रथम वालों के लिए है, जो पोस्ट ग्रेजुएशन की तैयारी कर रहे हैं या पढ़ाई कर रहे हैं, 30 जून 2021 को है। वार्षिक परीक्षाओं का जो परिणाम जारी होगा घोषित किए जाने की जो अंतिम तिथि है वो 15 जून हो सकती है या लास्ट जून कर देते हैं। हालांकि 15 जून अंतिम तिथि बताई गई है, लेकिन कोई बड़ा बदलाव हुआ तो लास्ट जून तक आपको दे दिया जाएगा रिजल्ट। यहाँ पे आपको बता दें गाइस 15 सितंबर तक पूरी होंगी स्नातक की प्रवेश प्रक्रिया। जो भी स्नातक में प्रवेश लेना चाहते हैं 15 सितंबर तक पूरी तरीके से कंप्लीट कर दिया, जिससे 1 अक्टूबर से आपकी क्लास स्टार्ट कर दी जाए ऑनलाइन या प्रत्यक्ष रूप से।
शैक्षणिक कैलेंडर के अनुसार सत्र 2020-21 के लिए स्नातक प्रथम वर्ष में प्रवेश प्रक्रिया 15 सितंबर और स्नातकोत्तर में 31 अक्टूबर 2020 तक पूरी कर ली जाए। कहने का मतलब एडमिशन क्लोज कर दिया जाए, एडमिशन स्टार्ट कर दिया जाए लास्ट जुलाई से या फिर अगस्त स्टार्टिंग से, ताकि आप जो है 15 सितंबर तक अपना स्नातक की सारी परीक्षाएं कर दी जाए। और आपको जो नेक्स्ट वीडियो बताने वाला हूँ, चौधरी चरण सिंह मेरठ में जो विश्वविद्यालय है वो वहाँ पे पूरी तरीके से वहाँ से न्यूज़ निकल के आ रही है, आपको पूरी तरीके से मेरिट बेस पे लिया जाएगा और 100% अब श्योरिटी बन गई है कि आपको मेरिट बेस पे ही आपका जो है पूरी तरीके से ले लिया जाएगा। जो विश्वविद्यालय में एडमिशन होगा आपके मेरिट बेस पे होगा। तो आप इस चीज़ से निश्चिंत हो जाइए। एग्ज़ाम बिल्कुल नहीं, एग्ज़ाम अगर कराने की कंडीशन होती तो फाइनल ईयर वालों का प्रवेश कराने वालों से ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि उनको डिग्री देनी है, आपको एडमिशन लेना है, तो उनकी जो है पहले होती उसके बाद आपकी। तो फिलहाल देखना है इस पर क्या मोहर लगती है, क्या बातें होंगी। 4 अगस्त से शुरू होंगी ऑनलाइन क्लास। जो मिड टर्म में सेमेस्टर हैं उनकी जो है पर, जो है क्लासेस 4 अगस्त से शुरू कर दी जाएंगी। ऐसा जो है उत्तर प्रदेश के उच्च शिक्षा विभाग के द्वारा ये गाइडलाइन जारी हुई है। गाइज यहाँ से आप देख पा रहे हैं शैक्षिक कैलेंडर के अनुसार स्नातक और स्नातकोत्तर प्रथम वर्ष को छोड़कर स्नातक एवं स्नातकोत्तर की शेष कक्षाओं को लास्ट ईयर को छोड़कर प्रथम वर्ष को छोड़कर, क्योंकि अभी उनका एडमिशन होना है, अगस्त में 4 अगस्त से ऑनलाइन कक्षाएं संचालित होंगी। स्थितियां सामान्य होने पर 1 अक्टूबर से विश्वविद्यालय और डिग्री कॉलेजों में कक्षाएं, कक्षाएं जो है संचालित, संचालित कर पठन पाठन किया जाएगा। स्नातक में नया प्रवेश लेने वाले विद्यार्थियों के लिए शिक्षण कार्य स्थिति सामान्य होने पर 1 अक्टूबर से शुरू होगा। 15 जून 2021 तक वार्षिक परीक्षा का परिणाम घोषित कर दिया जाएगा, लेकिन अभी जो परिणाम अटका हुआ है उस पर नहीं विचार किया जा रहा है। नेक्स्ट की प्लानिंग कर दी गई है। फिलहाल देखना है कि यूजीसी क्या अपने फैसले पर वाकई पुनर्विचार करेगी या फिर आपके एग्ज़ाम कराएगी। तो इन्हीं सार इन्हीं यही सारी बातें गाइस थी जो मैंने आपको बताया। हालांकि पिछले वीडियो में हमने आपके जो भी यहाँ पे ये सारी बातें थी हमने कर दिया था। ये शैक्षणिक वीडियो लंबा हो जाता है, इस वजह से हमने इस सारी बातों को इस वीडियो में किया। तो जैसा कि आप सभी को 4 अगस्त से तैयार रहना है अपनी ऑनलाइन क्लास के लिए। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो कैसा लगा आप ज़रूर कमेंट करके बताइए। Thank you guys last तक वीडियो देखने के लिए। आपसे एक बार फिर से निवेदन है कि आप मेरे साथ जुड़ जाइए। अपने अगर आप मेरे चैनल पर फर्स्ट टाइम जुड़े हैं तो मेरे चैनल को प्लीज़ प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। अपना कमेंट जरूर बताइए कैसा वीडियो लगा कमेंट करके। थैंक यू लास्ट तक वीडियो देखने के लिए। जय हिंद, वंदे मातरम।